Friends, how are you? ये देखो यहाँ पे बारिश हो रही है हमारे यहाँ। तो बारिश में you know बहुत खूबसूरत सी बारिश है, बहुत ही प्यारी सी, बहुत अच्छा लग रहा है आज का दिन, मौसम। वैसे तो होती रहती है यहाँ पे बारिश, लेकिन आज पता नहीं कुछ ज़्यादा ही खास दिन लग रहा है मुझे बारिश का। बहुत ही, ये देखो मेरे रोज़ फ्लावर बहुत अच्छे निकले हैं, आते रहते हैं यहाँ पे पक्षियाँ वगैरह सब आते रहती हैं। तुलसी माता है ये। आपको आज मैं अपना अपार्टमेंट दिखाती हूँ। देखिए, ये देखिए, ये पूरा अपार्टमेंट है हमारा। अपार्टमेंट में भी मैंने मैंने बहुत सारे फ्लावर्स लगाए हैं। तो देखा आपने कितना अच्छा आज का मौसम है। उसी प्रकार से आज की channeling भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है आप सबके लिए, सभी डीएफ के लिए, और channel messages भी। You know क्या हो रहा है, और आपने देखा आज के सीन में क्या दिखा आपको? दिखा एक फ्लैग जो हर घर घर में होनी चाहिए, है ना? आप सबने भी अपने घर में फ्लैग लगाए होंगे, है ना? तो मैं एडवांस में आप सबको, कल मैं वीडियो अपलोड कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी नहीं पता है, तो इसीलिए मैं आपको एडवांस से सबको भी independence day का शुभकामना देती हूँ। और उसी के साथ मैं independence day के लिए आपको कुछ चीज़ें बताना चाहती हूँ, और वो तो बताऊँगी ही वो, क्योंकि बहुत इम्पोर्टेंट है। What is the meaning of the independence? क्या मीनिंग है? आज़ादी। और आज़ादी किसको नहीं पसंद है? हर किसी को पसंद है आज़ादी। हमारे DM को भी पसंद है और आज़ादी हमको भी पसंद है, फ्रीडम। हर कोई फ्रीडम के लिए लड़ाई की है हमने। और ये फ्रीडम किस प्रकार की, बट क्या हम सच में आज़ाद हो चुके हैं? और किस प्रकार का फ्रीडम आपके DM को चाहिए और किस प्रकार का फ्रीडम आपको चाहिए, बताइए। आपको ये चीज़ समझनी बहुत ज़रूरी है डियर फ्रेंड्स कि हम आज़ाद तो हो चुके हैं अंग्रेज लोगों से, लेकिन आज़ादी उन सारे चीज़ों से जो कि हमारे लिए या किसी के लिए भी सही नहीं है। स्पेशली हम इस धरती पे जन्म लिए हैं, अपने आप को twin journey में बताते हैं, हमारी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है और हम स्पिरिचुअलिटी से जुड़ चुके हैं। तो what is the meaning of the spirituality? Her challenges को फेस करना आना चाहिए हम लोगों को। क्या मतलब है फिर जब एक एज होने के बाद में फोर्टी था, फोर्टी के ऊपर में, फिफ्टी के ऊपर में जाने के बाद में, सिक्सटी सेवेंटी के एज में जाने के बाद में स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो और उस वक्त हमारे लाइफ में कोई चैलेंजेस ही नहीं है, हमने सब कुछ जी लिया हो। तो spirituality, what is the meaning of the spirituality? Religion में ही काफ़ी लोग फंसे हैं और बोल रहे हैं कि हम स्पिरिचुअल अवेकन हुए हैं। मैंने लिटरली ये चीज़ें देखी है, सुनी है, समझी है।
मैं क्यों बता रही हूँ ये सारी चीज़ें? छोटी सी छोटी चीज़ें सुनो, ध्यान से सुनो। हम अवेकन हुए हैं डियर फ्रेंड्स, हमें सिर्फ channeling नहीं सुनना है, हमें बहुत कुछ करना है इस धरती पे। और हमने फ्रीडम के लिए, जैसे हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए लड़ाई की थी, हमारे पूर्वजों ने हमारे लिए इतना कुछ किया, हमारे लिए आज़ादी उन अंग्रेजी लोगों से दिलवाया, अंग्रेज लोगों से, लेकिन हमने उनका यूटिलाइज़ किस प्रकार से किया ये भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और हम अपने आप को बोलते हैं कि हम आर्मी हैं, हम ट्विन जर्नी में जो है हम यहाँ पे धरती पे इतना बड़ा काम करने आए हैं, ये करने आए हैं, वो करने आए। बट आपको एक बात बताऊँ डियर फ्रेंड्स, लिटरली हम तो देश के लिए क्या करेंगे, देश के लिए आर्मी बन के आए हैं बोलते हो, देश के लिए तो छोड़ो बाजू में रखो, धरती के लिए भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। एक बता रही हूँ बात जो है वो सच्चाई है, एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी। सबसे पहले तो इस चीज़ को एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है कि हम देश के लिए क्या कर रहे हैं और हम धरती माता के लिए क्या कर रहे हैं। हाँ, अपने आप को आर्मी बोलने से आर्मी बन जाएंगे क्या? तो सिर्फ अफर्मेशन ही करते रहोगे तो नहीं, उसके साथ में एक्शन भी लेना ज़रूरी है। और एक्शन कैसे लोगे? यहाँ पे बैठे बैठे एक दूसरे की जेलसी, एक दूसरे को कंपटीशन दे रहे, एक दूसरे को, अरे क्या किस बात का कंपटीशन एक दूसरे को दे रहे हो अपने ही कम्युनिटी के साथ में? ये मैंने लिटरली ऐसा ही नहीं बोल रही हूँ मैं, ये हो रहा है, रियली ये चीज़ें हो रही हैं। अरे खुद का होश नहीं है, खुद के सेल्फ love में भी नहीं आया, अभी तो सिर्फ सेल्फिश ही बने हुए हैं काफ़ी लोग। सेल्फ love और सेल्फिश में बहुत फ़र्क है। सेल्फिश नहीं बनना है कभी भी कि दूसरा का नुकसान करो और खुद का फ़ायदा देखो, ये सेल्फिशनेस होता है। और सेल्फ love होता है जो अनकंडीशनल होता है, खुद से भी और सबसे भी, और अनकंडीशनल love करने के लिए आए हैं। बट किसी को मतलब सब लोग ऐसे हैं नहीं बोल रही हूँ, काफ़ी लोगों ने अपने ऊपर में काम किया, लिटरली बहुत अच्छे अच्छे सोल सिस्टर्स को भी मैंने कनेक्ट किया है और बहुत सोल सिस्टर्स को मैंने देखा भी है जो खुद तो दुख से बाहर निकल गई है और दूसरों की भी हेल्प कर रही है। इवन मैं ये बोलना चाहती हूँ कि दूसरों को, गरीबों को सिर्फ खाना खिलाना ही हमारा पर्पस नहीं है, इसके अलावा बहुत कुछ है हमारा पर्पस। हमें नेचर से प्यार होना चाहिए, नेचर में वक्त बिताना चाहिए। सिर्फ क्या हम लोगों को DM के channeling देखने हैं? अरे दुख होता है डियर फ्रेंड्स कि क्यों नहीं, क्यों नहीं ऐसी चीज़ों की तरफ आगे बढ़ रहे हो जो कि बहुत ज़रूरी है। ऐसी बातें मैं करूँगी तो मुझे पता मेरे साथ वही लोग रहो जो पर्पस पे और लाइफ में कुछ करना दिखाना चाहते हो और जो रियल में आर्मी बनना चाहते हैं इस धरती का, जो धरती माता की वाइब्रेशंस को बढ़ाने के लिए जो आगे बढ़ना चाहते हैं, वही मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करें। बाकी सब लोग अन अनसब्सक्राइब कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि जेन्युइन लोग जो चाहते हैं सच में, क्योंकि ना यहाँ पे मैंने काफ़ी लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि आगे बढ़ना है हम लोगों को। सिर्फ channeling channeling भी देखो, गलत नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, कि क्योंकि मैंने ये बोला है आप लोगों को क्योंकि पर्पस के ऊपर मैं फोकस रखूँ। हमारा पर्पस क्या है ये जानने की कोशिश करो। कुछ लोगों ने मुझे पिछले वीडियो में कमेंट किया था और मुझे बहुत अच्छा लगा कि हाँ मैडम आप ना हमको पर्पस समझने में हेल्प करो। लेकिन एक बात यहाँ पे और एक बात बताना चाहती हूँ कि पर्पस जो है वो हम खुद अपना पर्पस जो है समय पे खुद को ही समझता है, लेकिन एक प्रोसेस होता है उसको करने का। वो प्रोसेस और मैं उन चीज़ों की हेल्प कर सकती हूँ आपको, आपको खुद ही समझ में आएगा, आपको खुद ही समझ में आएगा आपका पर्पस क्या है। और एक ही पर्पस नहीं होता इन, इंसान का, बहुत सारे पर्पस होते इंसान का। हमारा स्पेशली हमारे ट्विन सोल का एक ही पर्पस होगा ऐसा ज़रूरी नहीं है, हमारे बहुत सारे पर्पस हो सकते हैं। एक इंसान के बहुत सारे पर्पस हो सकते हैं, ठीक है। और हम छोटे मोटे पर्पस करने नहीं आए, हम कुछ बड़ा करने आए हैं धरती पे। बहुत बड़ा चेंज हम यहाँ पे धरती पे लेके आने के लिए बोल रहे हैं। खुद के लेयर्स ही क्लियर नहीं है अभी तक के, खुद के क्लियर्स कब होंगे? जब चीज़ों को समझोगे, जब चीज़ें होंगी। आपको पता है यहाँ पे मैंने काफ़ी लोगों को देखा है इसीलिए, और ये इंट्यूशन पावर इतना मैंने जो इंक्रीज़ किया है, मतलब मैंने खुद से किया है क्या नहीं, universe ने किया है, और मैंने अपने ऊपर में काम किया है। क्योंकि देखो एक स्कूल होती है, बच्चों को बच्चों को पढ़ाते हैं टीचर्स, है ना। तो क्या होता है यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि एक होता है जो होशियार बच्चा होता है एकदम सामने बेंच पे बैठता है, एक होता है पीछे की बेंच पे बैठता है जो पीछे ही रह जाता है। दोनों भी इंसान को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं लोग, ठीक है। एक सामने बैठने वाले को, मतलब सामने मतलब जो होशियार है, टॉपर है क्लास का, और एक जो बिल्कुल धब्बा है क्लास के नाम पे, वो दोनों में क्या फ़र्क है? दोनों को भी पहचानते, दोनों को भी नेम और फेम मिला है, लेकिन किसी को अच्छा तो किसी को बुरा। जो टॉपर है वो टॉपर है, वो ऐसे ही बन गया क्या? उसने हार्डवर्क किया, उसने चीज़ों को समझा, वो हर चीज़ में आगे रहा, आगे रह के काम किया। तो आप भी तो वैसे बनो। आपको टॉपर बनना है या कि बैक बेंचर बनना है या फिर वो बीच के पर्सन जिनको कोई नहीं जानता है? आप बताओ आपको क्या बनना है? वो वो जिनको कोई नहीं जानता है, आपको वो बनना है जिसको हर कोई जाने, हर कोई जाने आपको भी और मुझे भी। ये सिर्फ आप पे अप्लाई नहीं होता, मुझ पे भी अप्लाई होता है। ये universe के वर्ड्स हैं, ये universe के वर्ड्स हैं। लिटरली बार बार universe एग्ज़ाम लेते रहेंगे, ठीक है। एग्ज़ाम्स क्यों लेंगे? एग्ज़ाम में यहाँ पे कोई फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली एग्ज़ाम्स होते हैं यहाँ पे, ठीक है। कैसे होते हैं?
कैसे होते हैं एग्ज़ाम्स? कि एग्ज़ाम्स इस प्रकार से होते हैं कि आपका अनकंडीशनल love, आपकी लॉयल्टी चेक की जाती है। जब दुख होता है ना, जब इंसान को दुख होता है उस समय आप दुख जब देते हैं ना universe आपको, तो आपके धैर्य का एग्ज़ाम होता है। जब आप खुश रहते हो और सुख शांति में रहने लगते हो तो आपके ईगो का एग्ज़ाम होता है और आपके पोल पोलाइटनेस का एग्ज़ाम होता है। मैं इसको एक्सप्लेन करूँगी। सबसे पहली बात यह है कि आपको ये चीज़ें समझाने की universe बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट विषय ये है कि माँ दुर्गा ने आज ही सुबह बहुत स्ट्रांगली एक मैसेज दिया था, एक विजन भी दिखा था, वो भी मैं बताती हूँ आपको। एक विजन पहले बता देती हूँ। विजन जो है ये था कि कुछ ऐसे ती ऐसे जैसे कुछ लोग बैठे थे, कहाँ ऐसे बैठे थे, मतलब कैसे एक्सप्लेन करती हूँ देखो। और ये आजकल की energy है जो मैं बता रही हूँ, और उसी के साथ में आ, कुछ टेम्प्ररी है तो कुछ परमानेंट वाले हैं एनर्जीज जो मैं पिक की हूँ वो बता रही हूँ। आज का जो विजन आया था वो विजन ये था, मतलब ये आजकल की energy भी है और टाइमलेस भी है, ठीक है। वहाँ पे एक कैबिन थे, तीन कैबिन थे, ठीक है, तीन कैबिन थे, जैसे कि वहाँ पे क्यू लगा हुआ था। तीन कैबिन में से सिर्फ जो पहला कैबिन था फेमिनाइन थी, उसके उसका जो कैबिन था उसके उसके सामने जो क्यू लगा हुआ था वो क्यू लगा हुआ था बहुत सारे लोगों का, कि वहाँ पे जाके जैसे एक बैंक होता है, फॉर एग्जांपल बैंक में कैशियर होता है और वो कैश गिनते रहता है, तो उसके सामने जैसे लगे रहते हैं ना क्यू, वैसे क्यू लगी हुई थी और सबका कुछ समाधान कर रही थी वो फेमिनाइन energy थी वहाँ पे बैठी हुई, ठीक है। और दो काउंटर जो थे बिल्कुल मतलब खाली थे, काउंटर बोलेंगे, ठीक है। दो काउंटर जो थे बिल्कुल खाली थे, एक बीच में का था जो सिंपल दिख रहा था, एक इंसान था मैस्कुलिन energy में बैठा हुआ था, और उसके बाजू में उस लास्ट में जो बैठा हुआ था एक मैस्कुलिन energy के साथ में बैठा हुआ था, मतलब मैस्कुलिन energy थी, मेल बैठा हुआ था, बट मेल जो बैठा था वो मैस्कुलिन energy दिखाई दे रही थी वहाँ पे मुझे, ठीक है। तो एक इंसान आया, आ, उसके क्यू, अभी ये लंबी क्यू लगी हुई है इधर में जो फेमिनाइन का है, तो इसीलिए ना जो दो काउंटर खाली पड़े थे जिसमें कोई क्यू नहीं था, उसमें एक इंसान एक गया और उसने ना उसने जाके एक कुछ पेपर दिया उसको, थर्ड वाले को। तो थर्ड वाले को दिया तो थर्ड वाला देखता है उस पेपर को और बोलता है इसमें मुझे कोई फ़ायदा मिल नहीं रहा है, मुझे कोई मतलब होना चाहिए इसका, मुझे कोई फ़ायदा मिलेगा तो मैं करूँगा, नहीं तो नहीं करूँगा। फिर वो जाओ उधर जो क्यू लगी हुई है ना उधर ही जाओ, वहाँ पे ही जाओ। तो ऐसा मुंह बना के बोल रहा है वो इंसान। तो इससे, और वो जो बीच में बैठा था उसको तो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, बस वो बैठा था, उसको उसको मतलब से भी कोई मतलब नहीं था। मतलब यहाँ पे तीन energy को दिखाया गया था universe की तरफ से, एक जो अनकंडीशनल था, जिसके पास में बहुत बड़ी क्यू थी, और एक था जो बहुत कंडीशनल था, जो इस लास्ट में थर्ड नंबर पे बैठा हुआ था, वो जो काउंटर पे बैठा था उसको सिर्फ फ़ायदा देखना था, अगर उसके पास में गलती से भी कोई जाता है तो उसको फ़ायदा ढूंढना ढूंढ रहा था वो, और एक बीच में तो उसको ना फ़ायदा देखना था ना नुकसान देखना था। तो यहाँ पे करंट energy universe, यहाँ पे ये मुझे इंट्यूशनली पावरफुली universe ने ये बताया है कि ध्यान से सुनो कि ये जो विजन है ये नॉर्मल विजन नहीं है, ये आकाशिक रिकॉर्ड है जो universe हमको दिखाना चाहते हैं, समझाना चाहते हैं कि कोर्स के द्वारा समझा रहे हैं universe यहाँ पे ये वाले विजन से कि अनकंडीशनल रहोगे तो आप एक रिच पर्सन या कुछ बन सकोगे, एक फेमस पर्सन बन सकोगे और लोग भी आप ही के पास आएंगे और आप ही से हेल्प मांगेंगे और आप आगे बढ़ोगे। लेकिन अगर मतलब के लिए आओगे, गलती से भी कोई आएगा तो आपके पास में कोई नहीं बचेगा, और जो कुछ भी नहीं कर रहा उसके पास में भी कोई नहीं बचेगा। मतलब आपको लिटरली अनकंडीशनल रहना है, it's very important, it's very important unconditional रहना। काफ़ी लोग अनकंडीशनल नहीं रह पाते, इसकी इसमें मेरा कुछ फ़ायदा है तो ही मैं वो करूँगा, नहीं तो नहीं। अब इनर वर्क कर रहे हो तो अपने खुद के लिए इनर वर्क कर रहे हो, मैं कितने बार बताती हूँ। आप लोगों में से काफ़ी लोग फिर DM को पाने के लिए मैं इनर वर्क कर रहा बोलूँगी तो नहीं, DM को हम हेल्प कर सकते हैं उनकी ग्रोथ के लिए, उनको खुद को ही हेल्प अपने आप की करनी पड़ेगी DM को, ठीक है। हम अपना बेस्ट वर्जन बने, हम अपना बेस्ट दें। हाँ, हर किसी को रियूनियन चाहिए और मिल भी रहे हैं, काफ़ी लोगों को मिल चुके हैं रियूनियन, ठीक है। लेकिन यहाँ पे गड़बड़ ये हो जाती है कि सिर्फ रियूनियन तक ही अपनी जर्नी समझ के अपनी जर्नी कंप्लीट हो गई, छः महीने में मेरी जर्नी कंप्लीट हो गई, तीन महीने में मेरी जर्नी कंप्लीट हो गई, एक साल में मेरी जर्नी कंप्लीट हो गई बोलते हो। नहीं यार बच्चों, मैं भी बच्ची हूँ आपके जैसे, माँ दुर्गा कह रही है ऐसा नहीं है। आपको कुछ आर्मी बना के अपने आप को आर्मी बोल रहे हो तो करो, एक्शन ओरिएंटेड बनो बच्चों, एक्शन ओरिएंटेड बनो, ऐसे माँ दुर्गा के वर्ड्स हैं। माँ दुर्गा लिटरली मुझे इतना स्ट्रांगली मैसेजेस मिल रहे हैं माँ दुर्गा के कि अपनी वैल्यू को समझो और अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को समझो। जहाँ पे आपकी कद्र ना हो, जहाँ पे लेकिन आप सही हो, यदि यदि अगर सही हो और आपकी कद्र अगर वहाँ पे लोग नहीं समझ रहे, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट पे आ रही है, तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट वही है हमारे लिए कि हम कोई अपमान करे तो उससे बुरी चीज़ें और कुछ हो ही नहीं सकता। तो अपमान कौन कर रहा है आपको, क्यों करेंगे अपमान अगर आप सही हो तो? नहीं है यदि सच में आप अच्छे इंसान हो और वो जानबूझ के अपमान कर रहा है आपको, तो उस पर्सन से दूर हो जाना ही बेटर है। ये भी मैसेज मिला था मुझे आज, वो भी मैंने बता दिया आपको।
ये टाइमलेस मैसेजेस है कुछ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। और गाना आपके DM की energy क्या चल रही है, वो लिटरली मजबूर है किसी चीज़ को लेकर, अपने आप को बंधा सा महसूस कर रहे, कुछ भी एक्शन नहीं ले पा रहे। क्यों नहीं ले पा रहे कुछ लोग डीएम्स अपना एक्शंस, कुछ चीज़ें कहाँ कमी हो रही है, तो वहाँ पे समझदारी की ज़रूरत पड़ती है कि हमारे भगवान universe चाहते क्या हैं हमसे, क्या है मेरा, मुझे क्या एक्शन लेना है, क्या नहीं लेना है, ये चीज़ें भी समझना बहुत इम्पोर्टेंट है। Sau Dard है, सौ राहतें, ये ये गाना है channeling सॉन्ग, ठीक है। ये ये गाना आप सुनना, मैं भी सुनूंगी अच्छे से क्या है करके। मैं पता ये ये जब ये वाला मैं वीडियो बनाने के लिए कितनी बार रुकावटें आई, कितनी बार स्टॉप हुआ ये वीडियो बनाने के लिए। हम जो धरती पे ट्विन जर्नी में twin souls, twin souls बोलो या ट्विन twinflame बोलो या स्टार सीड्स जो हमारे बच्चे होते हैं, वो यहाँ क्यों आए हैं, ये सब लोग धरती पे आए क्यों हैं, आप बताओ क्यों आए हैं, क्यों आए हैं यहाँ पे धरती पे, बोलो क्यों आए हैं? सिर्फ अपना कर्मा रिलीज़ करने के लिए? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सिर्फ अपने कर्मास रिलीज़ करने के लिए आए हैं यहाँ पे। यहाँ पे बहुत बड़ा कुछ अच्छा काम जिससे कि बहुत बड़ा बदलाव करने आए हैं। वो बड़ा बदलाव क्या हो सकता है? वो बड़ा बदलाव है, छोटे छोटे बदलाव तो वैसे साधारण लोग भी कर रहे हैं, बड़ा बदलाव हम करने के लिए आए हैं। तो बड़ा बदलाव रील ये जो बन गया है, जात पात धर्म एज, ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट नहीं है सोल के लिए बताने के लिए आए हैं। हमारे भगवान universe हमें बहुत प्यार करते हैं, माँ दुर्गा हमसे बहुत प्यार करती हैं, इसीलिए माँ दुर्गा चाहती है कि आप लोग हमेशा खुश रहो, हम सब लोग बहुत खुश रहें। माँ दुर्गा कह रही हैं कि बच्चों आपकी जो भी परेशानी है ना मुझसे शेयर करो, मुझे बताओ, मैं आपका सॉल्यूशन दूंगी। मुझ तक पहुंचने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बट माँ दुर्गा तक पहुंचने के लिए मेहनत करनी पड़ेगी।
जैसे कि universe का अभी हमारा क्लास जो चल रहा है बहुत अच्छी से, यहाँ पे आने के लिए और यहाँ पे टिकने के लिए, universe की क्लास में टिकने के लिए भी एलिजिबिलिटी होना बहुत ज़रूरी है। वो एलिजिबिलिटी बार बार एग्ज़ाम्स के रूप में ली जाती है। ज़िंदगी में कई बार सुख और दुख हर किसी के लाइफ में रहती है, बट स्पेशली हमारे लाइफ में जो दुख आते हैं वो दुख हमें और भी स्ट्रांग बनाने के लिए आते हैं। आपकी हिम्मत, आपकी हिम्मत, आपके चैलेंजेस को आप कितनी अच्छी तरह से फेस कर पा रहे हो, आपके अंदर कितना धैर्य है, ये देखने के लिए होता है। यू हैव टू पेशेंस, ठीक है, पेशेंस, universe पे भरोसा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. उसी प्रकार से जब हम universe से प्रेयर करते हैं, आज ही नहीं कभी भी universe की क्लास में आने के लिए भी आपको प्रेयर करने पड़ेंगे, तभी आप आओगे। universe की क्लास इतनी पावरफुल energy के साथ होती है हमारी लाइव क्लास, जो कि अभी तक के कभी भी कहीं पे भी आपको देखने के लिए या सुनने को नहीं मिला है। जो चीज़ मैं ऑलरेडी क्लास में कराती हूँ वो चीज़ आपको फिर बाद में कहीं पे सुनने को मिल सकती है, लेकिन पहले नहीं, पहले बिल्कुल नहीं। बाद में कुछ लोगों ने उसको रिवील किया कि ये कराती है मैडम, वो कराती है, बहुत कुछ कराती हूँ, बट वो शिफ्ट के अनुसार और वो होते हैं उसी वक्त के लिए, उस energy के अनुसार जो universe डायरेक्टली करवाते, मैं नहीं। मैं कुछ नहीं करवाती हूँ, मैं सिर्फ माध्यम हूँ। मैं कराती हूँ करके भी बोलना बहुत गलत बात है मेरे लिए, universe करवाते हैं और लिटरली यही सच्चाई है। जब आप universe की क्लास की वैल्यू नहीं समझ पाते हो तो वो energy को एक्सेप्ट universe भी नहीं करते हैं, ठीक है। तो universe की वैल्यू को समझो, universe को समझो, universe की रिस्पेक्ट करो। universe हमारी बहुत, हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हैं और universe हमसे बहुत प्यार करते हैं। और टिके रहने के लिए भी बहुत धैर्य और पेशेंस मतलब की ज़रूरत पड़ती है। कभी-कभी ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में नॉट ओनली अभी अपने ही साथ में, किसी भी के साथ में, कि ऐसा लगता है कि अरे ये क्या हो गया, universe ने, भगवान ने ऐसा क्यों किया। universe को ही ब्लेम करने लगते हैं, लेकिन हमसे ज़्यादा universe को पता है कि हमारे लिए क्या सही है। और जो भी हमारे साथ होता है वो हम, हमारे ही कर्मास होते हैं। अगर कुछ बुरा हो रहा है, एक तो एग्ज़ाम होगा हमारा, है ना, एग्ज़ाम होगा, या फिर दूसरा ये हो सकता है कि universe को हमसे बेटर पता है हमारे लिए क्या अच्छा है, हमने जो मांगा उससे कोई अच्छी चीज़ हमको universe देना चाहते हैं, बट हम नहीं समझ पा रहे उस पल के लिए, बाद में समझ में आता है वो चीज़। लेकिन universe हमेशा हमारे लिए अच्छा ही करेंगे। God bless you.